दोस्तों स्वागा थे आपका मेरे चैनल पर काफी दिनों से मेरे चैनल पर दोस्तों डिमांड आ रही थी कि आप एक फ्लाइट का टिकेट बुक करके दिखाईए जिसमें आम पेमिंट भी करके दिखाईए और आप सेक्सेस्फुल जो है वो वेब चेकिन भी करके और उसके बाद बैगेश टैग वगेरा और बोर्डिंग पास वगेरा भी डाउनलोड करके प्रिंट करके दिखाईए तो दोस्तों चलिए चलते हैं इस इंट्रेस्टिंग वीडियो में कुर्सी की पेटी बान लीजे और आशा करते हैं कि आपकी जो यात्रा इस टिकेट की जो यात्रा है वो आपके लिए सुखा दोगी तो चलिए दोस्तों चलते अपनी मोवाइल स्क्रीन पर सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो कैसे जानेंगे और हाँ घंटी जरूर दबाईएगा नहीं तो अगला वीडियो जरूर मिस्स कर देंगे तो चलिए दोस्तों मेक म दोस्तों सर्च पर क्लिक करने के बाद मैंने लखनों से चेहनगी सारे और यह कि चंडीगड़ में रुकेगी चंडीगड़ में हमें चेंच करना होगा टोटल जर्नी टाइम ये 6 hour 25 minutes लेगी और हमने book now पे दोस्तों click कर दिया है book now पे click करता ही कुछ और details आ गई है देखिए दोनों flights दिखा रहा है और दिखा रहा है कि 1 hour 45 minutes चंदीगर में हमें रुखना पड़ेगा उसके बाद यहां saver वाले option पे दोस्तों click करके कि हमने इसे continue कर दिया है और continue पे click करने के बाद देखिए cabin bag 7kg, check in bag 15kg ये सब वगेरा information आ रही है refund policy दिखा रहा है कि 1595 वी केवल refund होगा अगर आप इसे cancel करते हैं तो 4,900 के लगबग ticket था 5,405 उपय का हो गया अब यहां पे आप promo code apply कर सकते हैं amount इसले बढ़ गया क्योंकि convenience fee दोस्तों लगती है उसके बाद देखिए दोस्तों यहां पर नीचे आप आएंगे यहां पर आपको insurance yes या no करना है मैंने यहां पर fly sale वाला promo code apply कर दिया है जिसमें लगबग 200 रुपय मेरे छूट जाएंगे उसके बाद देखिए दोस्तों यहां पर add new adult पर मैंने touch कर दिया है और mail पर click करके मैंने जिसको travel करना है मैंने उनके नाम का full name मैंने type कर दिया है उसके बाद दोस्तों confirm पर दोस्तों touch करते हैं और उसके बाद देखिए दोस्तों फिर से एक बाद सारी details चेक कर लेंगे और यहां पर देखिए phone number जो है वो मुझे change करना है तो मैंने यहां पर click किया और अपना phone number जो है change कर देता हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ किसी दूसरे phone number पर यह information जाए उसके बाद जो यह insurance वाली जो policy इसको मैंने no कर दिया दोस्तों आप चाहे तो yes कर सकते हैं यहां पर आप review details कर लीजे अगर आपके नागी spelling बगरा दिक्कत है तो edit कर लीजे नहीं तो आप next कर दिये उसके बाद दोस्तों आप आगए है flight वाली seat वाली selection पर यहां पर देखी यहां पर लिख किया रहा है कि जैसी आप successful web check-in कर लेंगे तो boarding pass आपकी email पर बेट दिया जाएगा अब यहां पर आपको seat selection करना है यहां पर जो green वाली seats हैं दोस्तों वो free हैं जो light green वाली हैं उनका charge है 99 रूपीज से 350 रूपीज सबसे पीशाली seat मैंने देखी select कर लिए जो कि free वाली थी उसके बाद दोस्तों आप इसको change भी कर सकते हैं select करने के बाद अगर आपको नई पसंदारी आपको window side की चाहिए तो थोड़े पैसे extra पढ़ेंगे आप seat अपनी select कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों मैंने next पे click कर दिया है यह meals पे ले गया है meals में यानि कि आपको कुछ additional अगर खाना पीना चाहिए तो वो आप कर सकते हैं उसके बाद मैंने next पे click किया तो देखिए second वाली flight यानि लखनाओ से चंदिगर नहीं वाली एक seat मैं पीछे select करता हूँ जिसका चार्ज लगभग पड़ेगा देड़ सो रुपए देखिए बाइस F वाली मैंने seat select कर ली है 150 रुपीज आ रहा है इस तरह करके आप next कर देंगे meals को आप skip कर जाईए यहाँ पे cap वगेरा के option आ रहे इसे भी हम skip कर देते हैं next कर देते हैं दोस्तों और उसके बाद देखिए यहाँ पे हम payment option पे आ गए है हमेशा किना दोस्तों payment option जो है वो सबसे best तो रहेगा UPI तो हम लोग सबसे पहले UPI से ही try करेंगे सबसे उपर वाले option से दोस्तों और UPI यहाँ option से दोस्तों click करने के बाद इसे permissions मांगेगा इसे आप allow कर देंगे इसको भी आप allow कर देंगे उसके बाद आपका mobile number एक बार यह खुद जो है verify करेगा तो आपको वही sim select करना है जो आपका bank में जो link दो जो आपके bank account में link दो तो अब यहाँ send SMS पे हम लोग click करते हैं और कुछ wait करते हैं दोस्तों तो यह हमारा number जो verify हो जाएगा एक तरह से मतलब यह sure हो जाएगा कि यह number की मालिक हम ही है तो इसके बाद थोड़ा सा time लग रहा है 22 second 21 second अभी verify हो जाएगा 4-5 second में तो देखे यह message भी आ गया SMS की verification स्टार्ट हो गया है और अभी देखते रही है यह देखे verified हो गया अब यहाँ पर bank की list आ गई है bank की list हम all other banks पे click करके यहाँ पर अपना मन पसंद bank जो भी हमारा bank है उसे हम select कर देते हैं यानि की bank of badoda यहाँ पर select कर देते हैं bank of badoda select होते ही मेरे इस number से link 2 account है तो दोनों account आ गए जो account मैंने select कर लिया उसके बाद enter mpin and pay यहाँ पर मैंने दोस्तों click कर दिया है click करते ही enter mpin and pay हम pin वाली screen पर आ गए अपना 4 digit का UPI pin डालेंगे normally दोस्तों ticket book और जाना चाहिए लेकिन आप देख सकते हैं payment failure हो गया unable to process due to technical failure तो इस तरह का message आ रहा है तो चलिए हम card से अपना payment करते हैं credit card debit card वाला option यानि की ATM card यहाँ पर मैंने अपना card number डाल दिया है उसके बाद अपना नाम, expiry date और month और उसके बाद मैंने अपना CVV number उसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे pay through OTP 3D secure pin यह मैंने कर दिया है और यहाँ पे continue पे touch कर दिया अब यहाँ हमें bank की site पे ले जाएगा जहाँ पे एक OTP बस हमें डालना होगा हमें wait करना होगा वहाँ पर तो आप देख सकते हैं यहाँ पर OTP जो के लिए हम wait कर रहे हैं जैसी OTP आएगा इस जगे पर हम OTP जो है वो type कर देंगे और submit पे click कर देंगे देखिए OTP आ गया OTP पढ़ लेते हैं 212049 और इसको यहाँ पर हम type कर देते हैं दोस्तों 212049 तो यह OTP दोस्तों हमने type कर दिया और अब हम submit पे दोस्तों touch कर देते हैं submit पे touch करने के बाद दोस्तों payment successful हो जाएगा कहीं और touch नहीं करना है और देखिए दोस्तों तुरंद ticket जो है आपका successful देखिए booking progress और यह देखिए ticket book हो गया उपर green color से मिल गया अब यहाँ पर बोला WhatsApp पर आपको चाहिए तो yes I am in पर दोस्तों click कर देंगे तो आपको WhatsApp और यहाँ पर जो two seats सारा है लिख करके तो यह दो seats यानि की दो अलग-अलग flight है लकनौ से चंदिगा चंदिगार से चंदगार उसके बाद download e-ticket पर दोस्तों click कर दिया है download e-ticket download हो गया web check-in भी confirm हो गया है web check-in now पर मैंने touch कर दिया है और allow पर दोस्तों यहाँ permissions यहाँ पर allow कर देते हैं तो download e-ticket e-ticket हमारे mobile में download हो गया है उसके बाद आप देख सकते हैं सारी details नीचे आ रही है एक check-in baggage आप यानि कि एक bag आप check-in वाला लेके जाएंगे 15 kg वाला उसके आद एक cabin baggage 7 kg वाला bag के tag जो प्रिंट हो जाएंगे और आपका PNR नमबर दोस्तों देख रहा है तो अब यह आगे की formalities आगे वीडियो में आप देखेंगे यह देखें वाटसेप पे मैं आपको दिखा रहा हूँ कि web check-in का एक message आया था उस पे link पे मैंने click किया तो यहीं पे आ गया है और booking confirmed इस तरह दोस्तों आ रहा है तो अब यह सारी process हो गई आप my orders पे जाएंगे तो या my bookings पे जाएंगे make my trip में तो आप अपना ticket दुबारा देख सकते हैं अब आपको अपना Gmail ID दोस्तों दिखाते हैं Gmail पे देखी कुछ दोस्तों आपके पास mails आ गई है ठीक है तो पहली mail देखी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर सबसे पहली mail है कि e-ticket booking for booking ID तो यह ticket है हमारा ठीक है इसको दोस्तों mail को click किया और यहाँ देखी हमारा e-ticket आ गया है इसमें नीचे scroll करेंगे तो attachment की तरह एक आपकी PDF फाइल लगी होगी इस फाइल पे दोस्तों click करेंगे और देखिए नीचे scroll करते हैं और नीचे scroll करने के बाद इस फाइल पे दोस्तों click करेंगे तो यह फाइल डाउनलोड हो जाएगी डाउनलोड करने के बाद दोस्तों इस फाइल को आप PDF फाइल को खोल लेंगे mobile पे भी खोल जाएगी आपके Chrome ब्राउजर में या आप directly खोल सकते हैं तो यहाँ पे देखें यहाँ पे यह PDF फाइल खोल गए हमारी e-ticket की यह आपका e-ticket आपकी आँखों के सामने है आप इसको print निकाल के अपने future references के लिए use कर सकते हैं दोस्तों इसके बाद जो है हम लोग एक step back करते हैं और back करने के बाद एक दूसरी email हम आपको दिखाते हैं दूसरी email जो है वो है यह वाली देखिए इसके बाद web check-in now open for your flight to चंदीगर तो web check-in पे यहाँ पे दवस दोस्तों यह आप web check-in पे हम लोग क्लिक करेंगे directly अपनी उसी site पे ले जाएगा make my trip की और सीधे जो है आपका web check-in successful हो जाएगा indigo.com से या indigo.co.in से भी directly आप web check-in कर सकते हैं केवल आपको अपना pnr number डालना है और अपना last name डालना है जैसा कि आप screen पे देखने है web check-in अगर नहीं हो पारा तब यह करेंगे पैसे हमारा हो चुका है लेकिन मैं आपको अलग option एक और दिखा रहा हूँ देखिए pnr number यहाँ पे डालेंगे और last name अपना डालेंगे या नहीं कि अपना surname बस और उसके बाद आप check-in पे click कर देंगे web check-in successful आपको screen पे लिखके आ जाएगा तो web check-in हमारा यह अलग-अलग तरीके थे फिर से दोस्तों लोग चलते हैं back और एक तीसरी mail देखिए एक और दोस्तों तीसरी mail देख रही है back tag for pnr rmy 24d यानि कि इस pnr के लिए हमें back tag यहाँ पे देखिए उपर वाली mail है मैंने जिनके लिए ticket book किया तो उनको forward किया था तो अब यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर attachment की तना bag tag भी है इसको download कर लिया है download करके इसको भी दोस्तों print कर देंगे और print करने के बाद इसको अपने bag पे आप घर से ही attach कर देंगे आप देख सकते हैं screen पे यह हो गया आपका bag tag ठीक है इसको किस तरह fold करना यह instructions भी देखिए नीचे दिये हुए तो इस तरह आप इसे fold कर देंगे और इसको use कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों bag tag के लाबा आपका boarding pass जैसा कि मैंने बताया web check-in जैसे successful होगा तो boarding pass आपका automatically mail पे भेद दिया जागा boarding pass दोस्तों compulsory है देखिए boarding pass की mail आ चुकी है boarding pass पे click करेंगा इसमें दो attachment है दोस्तों एक health declaration form और दूसरा है boarding pass तो हम सबसे पहले boarding pass को दोस्तों download करेंगे देखिए नीचे scroll करने इस वाली file को हमने download किया और download करने के बाद दोस्तों देखिए boarding pass लिखा भी हुआ है और इसको हम खोल के आपको दिखाते हैं केवाल आप लोगों की जानकारी के लिए दोस्तों ये सारी चीज़े है देखिए दोस्तों यह आपका आगया boarding pass और boarding pass को भी दोस्तों आप प्रिंट करके लेके जाएंगे एरपोर्ट पर और इसके बाद दोस्तों हम लोग फिर से एक step back आते हैं और अपनी उसी mail पे दूसरे वाले attachment को download करते हैं जो की health declaration form है दोस्तों आजकल करोना का time है दोस्तों तो वो भी बहुत जरूरी चीज़ है तो self declaration एक form है जिसको की आपने download करेंगे इसी तरह और यहाँ पे उसके बाद उसको खोलेंगे और इसको जो है आप print करके अपने साथ आप लेते जाएंगे यह तरह का declaration form है इसमें सारी करोना वाली सारी conditions लिखी हुई है कि आप containment zone से तो नहीं आते हैं वगरा वगरा इस तरह की सारी चीज़ें इसमें mention है देखिए लिखा हुआ है कि इसका print जो है वो travel के time आप अपने साथ carry करिए तो यह थी दोस्तों सारी information एक successful flight का ticket book करने की लखनों से chain नहीं दोस्तों कोशिश आपको करनी चाहिए कि आपको ऐसा flight select करना चाहिए जिसमें stoppage नहीं हो मतलब जो non stop हो जो direct आपको जहां से जहां तक जाना है वहां तक आपको उतारे लेकिन मेरी मजबूरी थी लखनों से chain नहीं कोई भी flight direct उस वक्त नहीं थी तो मुझे एक stop वाली flight लेनी पड़ी यानि कि मुझे चंदीगर में change करना पड़ा उसमें भी आप ये चीज अपना देख सकते हैं महाँ पे check कर सकते हैं कि amount के साब से आपको कौन सी flight सस्ती पड़ लिए है और उसके अलावाद जहां पे आपको flight जहां पे change करना नहीं है वहां पे आपको कितना time रुखना पड़ा है तो वहां पे अगर कम से कम समय रुखना पड़ा है तो बहुत ही अच्छी बात है और दोस्तों टिकेट बुकिंग के बाद ये सारी formalities के बाद आप रेडी है एरपोर्ट जाने के लिए और पनी flight बोर्ट करने के लिए और दो घंटे पहले आप पहुंचें एरपोर्ट तो ज़्यादा बहतर रहेगा तो दोस्तों यही था एक इंट्रेस्टिंग वीडियो मेक माई ट्रेप से किस तरह आप flight का टिकेट बुक कर सकते हैं आशा करते हैं आपको वीडियो काफी ज़्यादा पसंद आयोगा और हमेशा कितना आपके लिए काफी ज़्यादा काम कर रहा होगा तो दोस्तों चली मिलते हैं फ्रेश इंट्रेस्टिंग वीडियो में thank you for watching and bye-bye